Hello friends, TGTPET स्रीच के अंतरगत हम डिसकस करते आ रहे हैं, figure of speech और friends, आज के वीडियो लेक्चर में हम डिसकस करेंगे climax and anti-climax climax क्या होता है, anti-climax क्या होता है, friends, इनके क्या examples हैं, दोनों में कैसे हैं अंतर पहचाने, क्या इनकी definition है, आपको इन सारे सवालों का जवाब मिलने वाला है, चलिए, शुरू करते हैं, friends, सबसे पहले बात climax की करते हैं, तो climax एक ऐसी figure speech है, जो based on difference है, सबसे पहला point हम डिसकस करते हैं, friends, it's based on difference, यानि ये जो अंतर होता है, अंतर पर based होती है, और फ्रेंस, इसकी origin की अगर बात करें, तो ग्रीक वर्ड है, climax, जिसका आर्थ होता है, लेडर, ये लेडर से आया है, origin इसकी ग्रीक है, और ग्रीक में climax, यहाँ, friends, English में C है, लेकिन ग्रीक में ये के है, climax, और climax का जो meaning होता है, वो होता है, friends, ladder, यानि कोई सीड़ी, अब देखे, यहाँ climax की बात है, सीड़ी की बात है, तो यहीं से इस शब्द से ही आप इस पूरी figure speech को समझ जाएंगे, friends, सीड़ी क्या होती है, आप नीचे से चड़ना सुरू करते हैं, और last week कहां, उसके आखरी पाइदान पर पहुँच जाते हैं, इसी तरह जो climax से वो एक ऐसी figure speech है, जिसमें एक series of words होती है, या series of ideas होते हैं, और वो एक ऐसे वे में वहाँ लगे होते हैं, एक ऐसे वे में sentence में होते हैं, कि ऐसा लगता है कि sentence को वो और impressive बना रहे हैं, और more important sentence बनता जा रहा है, किसकी तरह से, एक ladder की तरह से, clear friends, एक बढ़ते हो एक रम में, बात clear है, तो you can say a series of words or ideas, a series of words and ideas की शब्दों की एक series या ideas की एक series are presented in such a way, कि उन words को या ideas को प्रजेंट किया जाता है, उनको व्यवस्थित किया जाता है, in such a way इस प्रकार से, that the sense rises to more important. that the sense rises to more important, कि इसका जो sense है, वो क्या होता जाता है, friends, वो और important होता जाता है, means, वो एक ladder की तरह से उपर वढ़ता जाता है, अब देखिए, एक example लेते हैं, उसी से आपको clear हो जाएगा, जैसे simple figure speech है, बहुत ज्यादा है, इसमें कुछ सोच विचार नहीं है, to strive, to seek, to find and not to yield. लेकिन जुके नहीं, clear, और यह किस की line, friends, यह Alfred Lord, Tennyson की line है, देखिए, strive, seek, find and yield, और यह कैसे एक बढ़ते हैं क्रब में आपको figure speech, यह दिखाई दे रही है, एक sense आपको बढ़ता हुआ दिखाई दे रहा है, I come, I saw, I conquered, I came, I saw, I conquered, clear reference, की I come, की मैं आया, I saw, I came, मैं आया, I saw, मैंने देखा, and I concurred, means मैंने जीत लिया, clear reference, यह Julius Caesar की line है, clear reference, Caesar ने यह line कही है, की I came, I saw, I conquered, clear reference, तो एक बढ़ता हुआ order आपको दिखाई दे रहा है, Julius Caesar की एक और line हम लेते हैं, एक और quote लेते हैं, जो climax example है, there is tears for his love, की जो आशू है, वो किसके लिए हैं, वो उसके प्रेम के खाती हैं, उसके प्रेम के लिए, joy for his fortune, और जो उसका भाग्ये है, उसके लिए क्या है, उसके लिए आनन्द है, honor for his value, और जो उसका वैलोर है, means, जो उसका, उसकी साहस है, उसका साहस है, साहस के लिए उसके honor है, सम्मान है, and death for his ambition, और जो उसकी महत्वा कांक्षा है, उस महत्वा कांक्षा के लिए उसको क्या है, उसको death है, देखिए एक बढ़ता हूँ अक्रम आपको दिखाए है, tears, joy, honor, and death, तो एक बिल्कुल लेडर की तरह से step by step, writer कुछ कहना चाहरा है, और वो step by step आपको बढ़ता हूँ देख रहा है, clear about friends, ये भी Julius Caesar की line है, जो Brutus Caesar के मरने के बाद कहता है, clear about friends, that consolation, that joy, that triumph was offered him, that consolation, consolation क्या हूँ था देखिए, that joy, that triumph, clear friends, consolation, joy, and triumph, triumph कहते हैं, विजय को, joy कहते हैं, आनंद को, was offered him, और ये जो line है, ये किसकी है, ये रावर्ट साओदे की line है, इले, clear friends, consolation, joy, and triumph, इक बढ़ता हुए, यानि, climax, एक ladder की तरह, आपको यहां, जो thoughts हैं, जो ideas हैं, वो देख रही हैं, मात क्लियर होवे फ्रेंट्स क्लाइमेक्स तो चलिए इसके बाद हम डिसकस करेंगे एंटीक्लाइमेक्स क्लाइमेक्स के बाद अब हम डिसकस करते हैं एंटीक्लाइमेक्स को देखें एंटीक्लाइमेक्स का दूसरा नाम बैथोज भी होता है और इसकी औरिजिन की बात करें तो एक Greek word से आई है और जिसका earth होता है depth, origin Greek से है friends, और जो meaning होता है, वो होता है depth, और depth किसे कहते है friends, depth कहते हैं, गहराई को, clear, यानि यह जो figure speech है, यह upset है, किसकी, upset of climax, जो आपने अभी पीछे figure speech पढ़े ही climax, यह climax की upset है, यानि इसमें consist in a ludicrous descent from the higher to the lower thoughts, देखे climax में क्या था, climax में तो एक ladder की तरह ऊपर चड़ता जा रहा था, अपने विचारों को, अपनी जो ideas हैं, उनको वो ऊपर लेता जा रहा था, लेकिन anti climax में क्या हैं, जो ideas हैं, जो thoughts हैं, वो नीचे घटते वेकर में decent order उनका होता है, और वो कैसा होता है, वो बिलकुल एक foolish effect वो reader पर छोड़ता है, clear reference, यानि आप कह सकते हैं, consist in a ludicrous descent, ludicrous descent from the higher to the lower force, बात clear हो गई, और देखें, यहाँ special word आपको देख रहा है, वो क्या है ludicrous, और ludicrous का means होता है friends, foolish, और decent होता है, घटता हुआ, clear, higher से lower thoughts जो है, वो आपको दिखाई देगी, यानि वो घटते वेकर में, और एक foolish effect, यानि एक मूर्ता पूर्ण यहाँ जो संदेश है, वो दिखाई देता है, used to produce the ludicrous effect, special thing यहाँ क्या है, used to produce a ludicrous effect, और इस anti-climax या बैथोस के माधियम से author क्या produce करता है, ludicrous effect, यानि एक मूर्ता पूर्ण वो प्रभाब यहाँ छोड़ने की कोशिश करता है, मूर्ता पूर्ण प्रभाब वो यहाँ छोड़ता है, clear reference, एक example के माधियम से आपको clear हो जाएगा, he lost his wife, his child, he lost his wife, कि उसने अपनी पत्नी को पो दिया, his child, अपने बच्चे को खो दिया, his goods, अपना सारा समान को दिया, and his dog, और अपने कुद्टे को खो दिया, अब देखिए, यहाँ जो dog आ रहा है, यह क्या है, यहाँ जो आप order देखें, words का, जो thoughts का order आपको दिख रहा है, कि उसने अपनी wife, child, goods, and dog, तो आपको जो effect दिख रहा है, जो thoughts दिख रही है, वो घटते रेक्रम में दिख रही है, और जो last में आपको dog दिख रहा है, यह क्या है, यह ludicrous effect छोड़ रहा है, रीडर पर, यानि एक मूर्ठ ता पूर्ण, एक हास्यास पद effect जो है, वो author पर छोड़ रहा है, तो यहाँ क्या हुआ यह, यह बैथोस हुआ, यानि anti-climax हुआ, यहाँ घटता हूँ अकरम नहीं है, अगर friends, वो यहाँ से घटता हूँ अकरम लेता, तो उल्टा वो आपको लेके चलता, लेकिन यहाँ, वो क्या दिख रहा है, घटता हूँ अकरम आपको महाँ दिखाई दे रहा है, clear, एक और example के माद हम से हम समझते हैं, कि when husbands die, or when, कि जब husbands मर जाते हैं, और वेन लेप और वेन लेप डॉग्स ब्रीध देर लास्ट, यह अलिक्सेंडर पोप की लाइन है, और पोप ने क्या कहा है, कि जब husband मर जाते हैं, और जब जो लेप डॉग्सेंट जो कुट्ते हैं, वो अपनी आखनी सांस लेते हैं, देखे, husband dry और lap dog, clear है बात, तो जो effect है, वो क्या दिकराएब फ्रेंज, वो ल्यूटिक्रस effect आपको यहाँ दिखाई दे रहा है, तो I hope, आज हमने जो सीखी climax, और anti-climax, जिसका दूसरा नाम बैथोस भी था, यह दोनों figure speech आपको clear हुई होगी, climax में आपको जो thoughts हैं, जो ideas हैं, वो बढ़ते हैं क्रम में दिखते हैं, लेकिन anti-climax में जो ideas हैं, वो आपको घटते क्रम में दिखते हैं, और एक ludicrous effect, यानि एक foolish effect, वो readers पर छोड़ते हैं, clear reference, I hope आज का lecture आपने enjoy क्या होगा, figure speech आपको clear हुई होगी, friends अपनी तैयारी को बनाए रखिएगा, literature मेरे साथ साथ करते रहिएगा, और जो vocab है, और इसी के साथ साथ जो grammar है, वो पूरी playlist आपको वहाँ channel पर दिख जाएगी, उसको लीजिए और तैयारी करते रहिएगा, चलिए friends मिलते हैं next lecture में, now thanks for watching this video.